हालो इस्टूडेंड कुछ किये बिना यूहीं जय जय कार नहीं होती और कोसिस करने वालों की कभी हार नहीं होती बच्चों आप जानते हैं कि हर रोज आप देखते हैं सामकुछ साथ वज़े से कलाफ नाइन्थ की NCRT गड़े और हमने आज आपको दिखाया था आप लोगो के कारण 30% आपका कोर्स कम हो गया है जिसमें आपको निर्दे सांग जामिती नहीं पढ़ना है जिसमें करती इतलो गएरा होता हूँ सब नहीं पढ़ना है इसके अलावा और भी बहुत सारी चीजे निकल गई है जिनको आपको नहीं पढ़ना है वो मैंने आपको दिखा द परसाथ जी बताइए क्या नाम है आपका पावन अग्रहरी प्रियंका दिवाकर जी सभी जुड़े हुए हैं मैं सबका कमेंट देख पा रहा हूं अनुपम सोनी भी जुड़ गए हैं चलिए हम लोग क्या पढ़ रहे थे भाई रोहिद भी जुड़ गए रोहिद बिसकर्मा सब्सक्राइब के बहुत ही पुराने स्टुड़ेंट हैं तो हम लोग अभी तक काफी कुछ पढ़ लिए हैं और उसी करम में आज आगे बढ़ेंगे क्या पढ़ेंगे कि कल हमने पढ़ा था सरवांगसम और समरूप ना चैप्टर नंबर साथ आपका सुरू हो रहा है ले चैप्टर साथ क्या है आपको पता है ट्रैंगल है तुद्फ है तो तिरबुच का हमें क्या चांसेप्ट पहले सीखना है क्या करना है। कलाफ नाइन्थ NCRT महत चैप्टर साथ कल हम लोगों ने तिर्वुज पढ़ लिया था तिर्वुज के परकार भी आपने देख लिया था तिर्वुज में काइंगुरियन्स कब होता है यानि सर्बंक सम कब होता ये भी आपने पढ़ लिया था समरूप कब होता है ये भी आपने पढ़ लिया था और क्या-क्या पढ़ा था आपने पढ़ा था ना ये सब समेटरी भी पढ़ लिया था आज हम लोग क्या पढ़ेंगे पता है आपको ये मैं लेके आया हूँ आपके लिए आज हम लोग पढ़ेंगे CPCT CPCT का मतलब जानते हो CPCT का मतलब होता है Corresponding Part of Cangriate Triangle यानि की सरवांगसम तिरभूज के सरवांगसम तिरभूज के संगत भाग एक प्रकार से यह समझे लो कि सरवांगसम तिरभूज में कौन कौन से भाग संगत होते हैं संगत मतलब Corresponding जिने बोलता इंगलिज में तो आज हम लोग यह पढ़ेंगे कि आप देखो इदर यहां देखो हेटिंग डालो CPCT चलो बच्चे आप लोग इसका Full Farm बताओ किरन महरे आप बताइए मोनु सिंग बताइए CPCT का Full Farm जल्दी फर्ट से बताओ मैं आपका वीडियो थोड़ा एक फोन में प्ले करता हूं और मैं खुद देखूंगा कि कैसे दिख रहा है कितना अच्छा दिख रहा है चलो जल्दी से एनिवन कोई भी कमेंट करके बताए भाई ऐसे मज़ा नहीं आएगा मिश्टर मनोजग रहरी कुछ समझ मझ में आ रहा है बस इसे देखे जा रहे हो देखो इसका अभी अभी मैंने फूल फाम बताया करस्वांडिंग पार्ट आफ काइंगुरियेंट ट्राइंगल न यही तो इसका मतलब होता है ठीक है चलो फिर हम लोग बड़े आगे विल्कुल नो प्राब्लम गुड चलिए आप देखो इधर साइड में इसका मैं स्पेलिंग भी लिख लूँ आप लोग लिखो करस्वांडिंग एफे करस्वांडिंग पार्ट साफ कांगुरियन्ट ट्रेंगल लिखो सी ओ यान जी आर इधर तो काफी जगा है न लिख लो जल्दी मैं कमेंट देख रहा हूं सभी का भाई कुछ लोगों के उतर नहीं आया भी कांगुरियन्ट आर यू ए एन टी ट्रेंगल टी आर आई एन जी एल ए ठीक है करस्वार्णिंग फार्ट आफ का एंगुरियन्ट ट्रेंगल यानि की सरवांगसम तिरभूज के संगत भाग अब ध्यान से देखो आप लोग भाई इसमें बहुत कम कमेंट मुझे दिख रहे हैं पता नहीं क्यूं प्रिंस पटेल जी आपका कमेंट आ रहा है भाई अंजली साहू आप कलास पे ध्यान दीजिये पढ़ना नहीं भगा देंगे चलो देखो ये ठीक है अब देखो अगर दो तिरभूज दिये गए हैं इनी की हम प्रपर्टी पढ़ेंगे ध्यान देना आप दो तिरभूज अंबूज या दो आपका कमेंट आ रहा है अनुपम या दो आपका भी आ रहा है चलो ठीक है इन तिरभूज के नाम है ए वी और सी दूसरा तिरभूज का कोई नाम अलग रख लो जैसे मालो मैंने फी क्यू और रख दिया अब ध्यान दो आप लोग बहुत ही ध्यान से अगर ये दोने साभाई सम हैं कया है का ε अंगिरेंट याई ए तिरभूज अबी सि यहाँ पर मैं लिखू सारभाई सम का चिन बनाकर घड़ देखो थोड़ा जगा कम है लेकिन मैंने बीच में लिख दिया ठीक है अगर ये दोनों तिरभुज आपस में सरवांगसम है सरवांगसम कब होंगे मैंने कल पढ़ाया है जो बच्चे कल की कलाफ नहीं देखे वो कमेंट करके बताएंगे बाद में उनको वह भी बेच दिया जाएगा उपर नंबर दिया गया उनको पिछली कलाफ दिखा दिया जाएगा प्लेइलिस्ट में जाओ बच्चा देख लो तो कल जो पढ़ेंगे उनको समझ में आ गया होगा चलिए अगर ये दोनों तिरभुज क्या है सरवांगसम है तो क्या होता है यह जो आपका सीपी की संगत भुजा के बराबर होती है संगत मतलब होता है करस्पांडिंग साइड मतलब संगत भुजा ठीक है समझ में आया ना पहला रूल कहता है इसमें दो रूल है एक परकार से आप लोग लिख लो रूल पहला रूल पहला कहता है कि अगर कोई दो तिरभुज आपस में स किसी ही भुजा किसके बराबर होगी दूसरे में कोई बताए चाहिए कोई भी फटाफट करके बताओ शूरज यादो क्वाल्टीचेंज कर लो बच्चा क्वाल्टीचेंज कर लो 720 पिक्सल कर लो एकदम मस्त के गा हमारे यहाँ एकदम मस्त कवरें धिकरा फूल एचिघी मीं दिखरा बाबू ठीक है कोई भी दिक्कत नहीं है यह आपकी अपनी मुसीबथ आप देखो मैं् खुद देख रहाँ यह कैमरा में कम सही आएगा वहां लेकिन खुद देख रहा हूं एक दमस्त दिख रहा है कि देखो बहुत से बच्चों ने जबाब दिया धीरज अभीजय ठाकूर धरम राज प्रिच खांत मिस्रा कुमन परसाद कुमन का नाम बड़ा आजीब साइस लिए मैं नहीं बोल पाता हूं कुमन इनका नाम है चलो तो बच्चा एस प्रणिंग साइड है एसी की जो संगत भुजा है यह जैसे यह इधर है वैसे यह इधर है यह पी आर ठीक है उसी तरह से यह हो गया अब एबी एबी भुजा यह किसके बराबर होगी आप लोग बताओ चलो जल्दी फटाफट सभी कमेंट करके बताओ भई आसीस अनूप यादो आसीस यादो किरन महुर्या छोटू सब्छी मिस्रा सभी बच्चे जबाद दो फटाफट देखो इसमें को बहर इत्ता जादा सही भर दिया है सब मिस्टेक हो जा रहा यार गड़बड हो जा रह चलो चलो रेडी हो जाओ रेडी हो जाओ देखो कुल मिला के मतलब यही है कहने का मतलब यह है कि जो सीपी सीटी का पहला नियम है उसमें यह कहता है कि अगर कोई भी दो तिरभूज आपस में सरबांग सम है कोई भी दो तिरभूज आपस में कांगुरियंट है तो उन तिर बुज की जो corresponding angle है वो आपस में सभी equal होंगे क्या होंगे आपस में equal होंगे यह सब अगर आप पढ़े रहोगे आगे mathematics के भी question आएंगे exercise 7.1, 7.2, 7.3 में अगर आपको यह rule नहीं पता रहेगा तो दिमाग में पल्ले नहीं पढ़ेगा देखोगे लेकिन कुछ समझ में आयेगा नहीं बच्चा हां बुजा आयेगा नहीं याद रखना चलो तो यह मैंने लिखा AB AB की संगत भुजा PQ है क् एक भुजा बच रही BC BC की corresponding side दूसरे वाले में QR है या फिर इसे RQ भी लिख सकते हो ठीक है बिजे ठाकूर आरा समझ में भईया आरा ना एकदम मस्त आ रहा है ना बिल्कुल अच्छा दिख भी रहा है कोई दिक्कत ही नो प्रॉब्लम चलो नोट करो इसको इतना लिख लो यह पहला नियम हो गया कि यह पहला नियम हो गया मैं सामने से कुछ सिकेंड के लिए हट रहा हूं जो बच्चे इसे PBR study app में देख रहे हैं वो ध्यान दें क्लास को भई रेगुलर देखो नहीं तो समझ में नहीं आएगा और जो चात्र इसको PBR study app में अगर कलाफ लिए न तो उनको तो फिर कुछ बाती अलग है उनको तो एक अठा कोर्स मिल गया होगा डेर सारी कला से एक साथ मिल जाती है उन्हें तो कुछ करना ही नहीं होता है अगर आप PBR study app में लिए तो ठीक है चलो हो गया तो आगे बढ़ते हैं दूसरा नियम क्या कहता है कि सर्वांगसम तिर्भुज के संगत कोण आपस में बराबर होते हैं यह याद रखना मतलब दो kangarooence अगर triangle है तो उनके जो संगत कोण मतलब क्या बोलते हैं उन्हें संगत कोण में जानते हो करस्पांडिंग एंगल इक्वल होते हैं वह अखलेस वह चार्जिंग में लगा दो तो पैटरी ठीक है चलो देखो अब दूसरा यारी तो मिटाना नहीं था चलो मैं मिटा दे रहा हूं ठीक है जाने तो अब रूल सिकेंड देखो इसको मैंने मिटा दिया इसमें ज्यादा कुछ नहीं था फिलाल मैं फिर से बना दे रहा हूं देखो यह यहीं तो था ना यह हाँ यही तो था क्यों और कुछ था यही था ला मैंने यह यह जिए लिखा था कि ए बी और सी सर्बांग सम्हा तिरभूज PQRK जी बिल्कुल सबका कमेंट मुझे दिख रहा है हिमानसु जी दिख रहा है बिल्कुल दिख रहा है आपका कमेंट किरन मौर्रे आपका भी दिख रहा है ठीक है corresponding एंगल बिल्कुल तो रूल दूसरा क्या और यह आखो समझने के लिए इसका रू इसका रूल से कहता है कि की आ संगत तिर्भुजों में यह संगत सर्वांगिसम उनके संगत उंगत कॉल और उसमें मतलब corresponding angle आपस में equal होते हैं, जैसे मालो यह कॉंड भी है, चलो बताओ, कॉंड भी तिर्भुज ABC से कॉंड भी जो है वो थिर्भुज B की वार के काउन से ऐसे कॉंड के संगत है, बताओ या मैं ऐसे पूछू कि कौन बी का एंगल बी का करस्पांडिंग एंगल बताओ चलो सबसे पहले कौन बताएगा कीरन मोर्या बीजे ठाकूर प्रिंस पटेल छोटू और ब्रिज कांत और कोई बस इतना ही बाकी तुम लोग भाईया क्या यहां मूवी देखने आयो दर्शन क करने आयो हमारा का सब लोग बोला करो नायार कमेंट किया करो रोहित ची बहुत अच्छे बेरी गुड आयूस दिनेस आसीस विकास सभी बच्चे उतर दिया करो मजा नहीं आते फिलाइब नहीं पढ़ाएंगा याद रखना और दूसरी बात यह 20-30 बच्चे जोड़ोगे तो कलाफ नहीं चलेगी जादा दिन भाई यह कम से कम पचास बच्चे लाओना यार पचास से जादा होने चाहिए आप लोग आपने साथी लोग को लाते कहनी कलास में और डेली साथ बज़े होती कलास केवल संडे को नहीं होती बस चलो देखो Ond such a coin B यानी जो अंगळ भी है भाई यह अcióत इसकी जैसे जो manifest क्यों क्या है कर्रिस्ंबिंग एंगल है संगत कूंड एठिक आप कोंडर एंगल क्या होगा चलो बता बटा जल्डी इसे देखते हैं कौन सब SEE बता ता है आप अपना नाम से कमेंट करो ठीक है कोई बात नहीं देखे इसमें सबसे पहले जब आप दिया है प्रिंस पटेल छोड़ तू जी दूसरे नंबर पे हैं बीजे ठाकुर किरन मोर्या आसीस दुर्गेस अब इसे एक सभी बता रहें कोण फी यानि यह एंगल एका जो कि अगर कोई दो तिर्फुज आपस में सरवांग समय देखो मैं इधर से खड़ा होता हूं तब भी छप जाता है इसलिए मैं उधर चला जाता हूं पीछे तो आप लोग कहते होगे पता नहीं कहा छुपा गए इसलिए मैं सामने से खाली करता हूं कि आप इसको स्क्रीन सा स्क्रीन काश्र मॉबाइल टा मं काश्रीन कैक्शर कर लिए करो लिखा मत करो हो सकता क्षर जाधा टायम लगे तो मोबाइल का इसक्रीन काश्र किया करो कि अब हेडिंग डाले हैं देखो यह सारा कंसेप्ट शिख लोग तो चैप्टर साथ की जितने भी कुईश्चन है 7.1, 7.2, 7.3, 7.4 सब कर ले जाओगे चाहे आप UP बोर्ट से हो या CBSC बोर्ट से हो सब के लिए important है मैं इसलिए सब कुछ English, Hindi दोनों में पढ़ा रहा हूं अगर आप ध्यान से और मिजसे खीलिए पर सैंगली मीडियम से तुसको भी कोई पर्कार की दिख्काट नहीं होनी चाहिए और अब क्या हे यह हो गया, अब हेरिंग डालो, हिंदी इंगलिस दोनों में, हिंदी में लिखो तिरभूज के गुण, हिंदी में लिखो तिरभूज के गुण, अभी इंगलिस में मैंने बोला था पहले ही, प्रपर्टीज आफ ट्राइंगल, क्या लिखोगे, प्रपर्टीज आफ ट्राइ गुंड क्या है बही जी बिल्कुल बहुत अच्छी बात है मैंने सोचा था कि सीबस्षी वाले बच्चे इसमें होंगे और इसी वज़ा ज़्यादा बच्चे देखते भी हैं मतलब सीबसी वाले बच्चे थोड़ा सा जिम्मेदार होते मैं ऐसा बांनता हूं यूपी तिर्बूज का पहला गुण क्या है देखो ये सभी परकार के तिर्बूज की हम बात नहीं करेंगे कुछ important ठीक है कुछ important तिर्बूज की बात करेंगे लिखो पहला वो कौन सा तिर्बूज है यार आइसोसेलेस ना हा लिखो आइसोसेलेस का हिंदी में क्या बोलेंगे चल्दी एडिंग डालो भाई मुझे ज्यादा इंगलिफ नहीं आती सिर्फ हिंदी आती है आइसोसेलेस ट्राइंगल ट्रिंगल इसको हिंदी में बोलेंगे सम्धुई बाहू सम्दुई बाहू आदेखो सम्दुई बाहू तिर भूज के कुछ गुण मैं बताने जा रहा हूं ध्यान दो टू साइड और इक्वल इज काल्ड आईसोसिलेश ट्राइंगल जी बिल्कुल किरन मौर्या जी वेरी गुड करेक्ट है आपका जो स्टेट्मेंट है बिल्कुल करेक्ट है लेकिन इसमें हमें कुछ और पढ़ना है हमें ये पढ़ना है कि किसी भी आईसोसिलेश ट्राइंग होते हैं कुछ समझ में नहीं नहीं अभी देखो पूर आएगा यह तो मुझे मिटान नहीं है चलो हम इसको माल ले रहें कि हमारा क्या है यह यह सम्दुवाहु तिर भूजाएं यह दोनों भूजाएं आपस में बराबर हैं अब एक्वल एसी ठीक है लेट्स एक ट्रेंगल एवी सीज आई शोड ट्रेंगल ओके ठीक है जमीर अंसारी बिल्कुल मैं हिंदी में ही बोल रहा हूं भी यह तो इकाथ वर्ड इंग्लीस बोलता हूं मुझे तो इंग्लीस आती भी नहीं है अरे यह तो मैं ट्राई कर रहा हूं इंग्लीस बोलने का बस देखो सम्दुबाव तिर्भू जब देखो कैसे ध्यान दो बराबर भुजा के इसमें लिख लो या चलो लिखो गून एक प्रपर्टी नंबर वन लिखो प्रपर्टी नंबर वन लिखो फटाफट लिखो बराबर भुजा के बिपरीत बने दोनों कोण बराबर होते हैं इंग्लीस वालों को मैं बोल दूँगा हिंदी वालों को मैं लिखवा दे रहा हूं बराबर भुजा के बिपरीत बने दोनों कोण बराबर होते हैं इंग्लीस में भी बोलूँगा टेंसन मतले ना लिखो मजलो बस ये दोनों बराबर भुजा हैं इनके जो बिपरीत बने दोनों कोण होते हैं आपस में बराबर होते हैं जैसे देखो ये भुजा A.C. है A.C. के विपरिद यानि आपोजिट आपोजिट मतलब सामने तो जो यह भुजा A.C. है इसके सामने कौन सा कौन आ यह इधर भी है और दूसरी भुजा यह A.B. है एबी के सामने कौन सा कोना बच्चा सी है यानि हम कह सकते हैं कि एंगल वी इक्वल एंगल सी ठीक है इसको एंगलीज में आप कैसे लिखोगे एंगल अपोजित टूएश्ज़ आफ एडा अन इसरस्थ ट्रैंगल और एक्वल देखो कि जो यह side है AC और यह AB, AC के जो opposite angle है B और AB के जो opposite angle है C, यह दोनों आपस में equal होंगे, यह concept याद रखना अभी आगे जब question हल करोगे, तो आपको इसका use करना पड़ेगा बच्चा, अभी exercise हलोगा 7.1, 7.2, 7.3, तो यह कहानी वहां मैं नहीं सिखाऊंगा, इसे कैसे हो गया, डारेक्ट लिख दूँगा यह बराबर इतना बराबर इतना, तो फिर कहो गई कैसे हो गया, दिमाख लगाना पड़ेगा वहीं पे, इसलिए मैं पहले इसको भुजा रहा हूं अच्छे से, कि आप लोग को यह समझ में आ जाए, ठीक, यह पहला हो गया, यह गुड नंबर हो गया, चलो, सिकेंड प्रोपर्टी लिखी आप लोग, प्रोपर्टी नंबर सिकेंड, जी बिल्कुल, किरन मौरया ने डिस्क्राइब किया, बेरी गुड, एंगल अपोजिट्ट्व, इंगल, साइड आफ, आइस तो चाहिए, कि जो कुछ आगे भी, खुद से भी तो कर से य साइड इकल होती है, इस तो सम्धुबाहू है, जैसे य संदुबाहू है न, दूसरा जैस्ट उसी का इंवर्स होता है, इंवर्स बोलते न, मतलब उल्टा होता है, जैसे अभी पढ़े उसी का उल्टा, तो इसमें आप गुड नमबर सिकेंड में क्या लिखोगे, शाले समझे लो फिर लिखना उसर कैसे दोनों बराबर होगे है आपस में सम्धूई भाहू तिर्बूज है तो दो बुजाय आपस में पड़ाबर होंगी इसी को इंगलिस में ISO Celies triangle कहा दाता है तो बहया आएसे तिर्बुज में का होता है न जो बुजाएं बराबर होती है उनके सामने के जो कौण होते है जैसे कौण B ठीक है और ये बुजा A B बराबर है A C के बराबर है तो A B के सामने का कौण C ठीक है ये दोनों क्या होंगे आपस में बराबर होंगे कौण B equal कौण C recipe यानि एक मैंगें एक स्वारी एंगल भी कॉसा प्रमार्पील सी जी बिल्कुल अभी किसी ने कमेंट किया सागछी मिशरा बिल्कुल डिल्स गीर करन मौर रहा मिल्कुल यह्दी एंगल राजो है तो भुजा भी कि बराबर होगी जी बिल्कुल आपका भी कथन काफी हाथ तक ठीक है कि समझ में आया ना क्या बताया मैंने लिखो यहां पर लिखो किसी सम्दू बाहुतिरभूज में हिंदी मीडियम और लिखो मैं दो बार बोलूंगा नहीं लिख पाओगे वीडियो रों करके वीडियो थ बुजाओं के सम्मुख कोण भी आपस में बराबर होते हैं किसी भी सम्दू बाहुतिरभूज की बराबर बुजाओं के सम्मुख कोण भी आपस में बराबर होते हैं बस यह हो गया इंगलिस पर मीडियम वाले खुदी लिख लेंगे मैंने उनको समझा दिया कि भया AC जो ह आपको चैसे सारी लोग पहले करना पड़ता है तबBE मस्तिर्श हो गया चीजन Е機會 कपया है तो हैसे हम लोग ये अभी मकान बनाने की तैयारी कर रहे हैं चैप्टर 7 का मकान बनेगा जब 7.1 शुरू होगा लेकिन ये चीजें जब तैयार रहेंगी तब ही बनेगा अगर ये तैयार नहीं रहेंगी तो नहीं बनेगा ठीक ना? इसलिए इसको समझना जरूरी है चलें फिर आगे? चलो ये आपके प्रपर्टी हो गए भाईया और वैसे इसमें अब ज़्यादा कुछ नहीं है थोड़ा सा एक चीज और हो भी मैं पढ़ा दे रहा हूँ बराबर कॉन्ड की सामने की भुजा भी आपस में बराबर होती है ये तो आप लोग सीक लिए हो इंगलिस मीडियम वाले जो नहीं लिखे वो लोग लिख लें इंगलिस में भी साइड अपोजिट टू इक्वल एंगल आफट राइंगल आर इक्वल इसमें एक लाश्ट और प्रपर्टी है वो भी आप लोग लिख लीज़िये किसी भी तिर्भूज में कौन सी असामानताएं होती है यह इस परकार के तिर्भूज का नहीं है रामफूल बच्चा सुबह आठ बजे चलेगा सुबह आठ बजे मैं पढ़ा दूंगा अभी तो यही चलेगा बाद में चेंज होगा टाइम दिवाली बाद मैंने ट्राई कर लिया कोई भी नहीं आता बाद में पढ़ने ठीक है दो बजे ना आओ तुम लोग ना तुम लोग पढ़ो वही आठ बजे इसलिए मैं कच्छा दस वालों का धील मिल कर दिया कच्छा नो आले देखिए बड़ी इमांदारी से पढ़ते हैं और देल सारे आप लोग डींग डालो तिरभूझ की में असामानताएं तिरभूझ में असामानताएं इंक्वालिटी जाफ ओस्वारी इनक्वालिटी इना ट्रैंगल लिखिए पिरभूज में असामानताएं असामानताएं जल्दी हेडिंग डालो आप लोग पैसामानताएं देखो इंदी हो सकता सही गलाथ कुछ निपता है इंग्लिज में साइसे लिख लो लिखो फटा फट लिखो आप लोग कि आई एन एकी क्यू यू एल आई टी आई एस इन को लेटी इन आट रेंगल इन आरेंगल को शांति वैठेर रहा है आप लोगा थीक ना अदिस्टर ना करो चलो लिख लिए दा एंगल आपोजिट टू दा लांगर साइड इज लार्जर जी बिल्कुल सही का आपने एंगल आपोजिट टू लांगर साइड इज लार्जर बिल्कुल सही कमेंट के आपने देखिए कैसे जैसे अगर मैंने दो तिर्भूज बना लिया एक तिरभूज यह है यह इसके नामकरण मान लीजिए मैंने कर दिया ए वी सी ठीक है और एक ट्रेंगल आप और बना लो इधर साइड में समझने के लिए अभी इसका भी यूज होगा तो आप देखना इसका नामकरण आप कर लो फी क्यू एंड आर उके इतना समझ में आपक अब आप ध्यान दो कैसे क्या करना है समझने की कोशिस करो भाई विकास कुमार का है को मो बना रहे हो चार तरफ को या चलो जल्दी इसको करो मैं सामने से थोड़ा सा इधर हो जाता हूँ उधर पक्छाई पड़ती ना आप देखते हो मैं उधर खड़ा रहता हूँ थोड थाला रूल है मतलब इसमें जो समझना है आसा मनता है जो है वह चीज समझो लिखो एंगल आपोजिटू लांगर साइड इज लार्जर ठीक है अधिक है लिखो लिखो इंगल इंगलिस मेटे माले लिख लेना अपना बोलने से ही मतलब है ना क्या लिखोगे एंगल आपोजीट एंगल आपोजीट टू लांगर साइड इज लारजर देखो पहले मतलब समझो कहने का यह मतलब है कि जो बड़े कोंड की सामने की भूजा है वो हमेशा बड़ी होती है अब इसमें अगर आप अनुमान लगाओ तो सबसे बड़ा कोंड सो बीस से आसपास होगा न और यह कोंड हमेशा क्या होगा बही ऐसी सितिम जैसे दिख रहा यह चोटा होगा और यह भी क्या होगा बच्छा चोटा होगा यानि सबसे बड़ा कोंड क्या होगा यहां पर सबसे बड़ा कोंड क्या होगा यहां पर हमारा कोंड भी सबसे बड सबसे बड़ी भूजा बढ़े पर तुम मैं समझा दे रहा हूं बाद में आप इसको वीडियो दोबारा देखना भी जब लाइब खतम हो जाएगा अपने दिमाग लगा कि खुद से लिख लेना कैसे लिखना है ठीक है तो बड़ी भूजा क्या हो जाएगी एस ही और इसमें बड़ा कॉण क्या हो जाएगा भी ठीक है समझ गए न यह पहला आपको कौन सा दिख रहा है भाई जो भी होगा अगर यह कौन सबसे छोटा है देखो यहां पर मैंने नापा तो है नहीं जैसे कि मैं मानलों अंजात के लिख देता हूं और तिर्भूज की तीनों कोनों का यह 180 ही होता है 60 बचा है तो मानलों यह 40 है और यह 20 है ऐसा नहीं क कुछ हल कि यह बता देना कि अगर इन तीनों तिर्भूजों में यह कंडिसन है 120 है यह 40 है 20 है तो इसमें सबसे छोटी बुजा 20 होगी क्या होगी 20 सबसे छोटी बुजा होगी इसके लिए कारण क्या होगा इसके लिए यह कारण होगा कि किसी भी जो तिर्भूज में सबसे बड़े कौन की सामने की बुजा बड़ी होती है और सबसे छोटे कौन की सामने की बुजा सबसे छोटी होती है ये दिया नहीं रहेगा आगे के सवालों में तुम लोग को याद रहना चाहिए ठीक है? ये हो गया आगे देखो ये तो मैंने पढ़ा दिया आगे क्या था हाँ जैसे अभी आपने पढ़ा उसी का जैस्ट आपोजिट उसी का जैस्ट आपोजिट जैस्ट आपोजिट क्या कहता है कि किसी भी तिर्भूज में किसी भी तिर्भूज में जो सबसे बड़ी भुजा है सबसे बड़ी भुजा उसका अपोजिट एंगल हमेशा सबसे बड़ा होगा क्या होगा सबसे बड़ा होगा यानि तिरभुज में सबसे बड़ी भुजा का अपोजिट एंगल अपोजिट मिन्स होता है सामने का जैसे आपने सुना होगा कहते हैं मौहित-mobile.com गामरा उधा रहे हैं समझ गहे ना तो जो सबसे बड़ी भुजा इसमें क्या है PR है तो मुझे यह बताब चाप लोग फिर इसमें सबसे बड़ा कौन कौन होगा भीना नापे किसी रूल के बताबं को बंद करके चलो बताओ किया होगा हाँ सम्मुख बिलकुल ठीक है सही कहा आपने हाँ कौन क्यू बिलकुल क्या होगा एंगल क्यू यह निस सबसे बड़ी जो भुजा है पी आर उसके सामने का जो कौन होगा क्यू वो सबसे बड़ा होगा क्यूं अभी जो मैंने बताए शुरू किया तो बताया ना वैसे ही ठीक है उसी तरह से आप यह याद कर लो सिर्फ आप याद कर लो बस कि सबसे छोटी भुजा के सामने का कौन सबसे छोटा होगा इसमें देखो नापलो सबसे छोटी भुजा कौन है मान लो कि यह सबसे छोटी भुजा है इसको मैंने मान होगा तो तो याद रखना यह क्या है सबसे चोटा कॉन है इसको चाहे तो आप लोग अपने हिसाब से लिख लो और चाहे तो फिर ना लिखो लेकिन आपको याद रहना चाहिए ठीक है यह तिरफुज की असामानताएं हैं ये तिर्भूज की क्या है इनिक्वल्टीज हैं ठीक है समझ गए ना यानि किसी भी जो तिर्भूज में सबसे बड़ी भुजा के सामने का कौन सबसे बड़ा होगा ठीक है जैसे यहाँ पने बताया सबसे बड़ी भुजा के सामने का कौन सबसे बड़ा हो होगी यही चार बातें आप सीखे हो इस चित्र से हैं ना आपकी यह क्लास लाइब होती हर दिन यूटूब पे विल्कुल फ्री होती है कब होती है साम को साथ बजे से आठ वजे की बीच लेकिन अगर बच्चों की संख्या यह 50-60 रहेगी तो यह क्लास पूरे एक गंटे ला लो भी पढ़ें एक दिन कम से कम देखें तो अगर एक दिन कोई भी पूरा कलास देख लेगा तो समझ में आने की पूरी गारंटी होती है लेकिन वो एक दिन इमांदारी से देखे तब ना ठीक है एक दिन आप सिर्फ और सिर्फ लाके दिखाओ बस एक दिन लाके आप लोग यह बताओ कौन कितने बच्चों को लेके आ रहा है भाई बताइए बीजे ठाकूर आप कितने लोगों को लेके आएंगे हैं कोई भी पढ़ने वाले सबी बच्चे जबाब दो प्रिंस पटेल रामफूल गोंड कीरन महर्या लेल चंप बहुत अजीब सानाम है ले इस रोहित विकास लिखने को तयार तुम लोग बड़ा लंबी लंबी गिंती लिखते हो कोई बता रहा बारा कोई ग्यारा कोई अठारा मतलब इतने बच्चे लेकि आओगे भी कलास देखेंगे भी कि बस और इसे बता दिये हो सर कलास 9 का स्टूडेंट नहीं है हमारे पास 11 का स्टूडेंट है औली रोहित जी फिर आप इसको कलास को क्यूं देखते हो भईया टाइम ना वेस्ट करो अगर आप 11 में बढ़ते हो तो आप 11 का पढ़ाई करो हाँ ये अगर आपको बेसिक सीखना है तो फिलाल जरूरी त सुक्रिया अगली कलास फिर से रातरी 8 बज़े से होगी टेट सीट सुपर टेट वालों के लिए चैनल नंबर दो पर होगी पीब्यारे स्टू पॉइंट जिरो पर आप लोग जरूर देखिएगा अगर इसमें से कोई है टेट सीट वाला या फिर आपके घार में कोई भई की भरती की परिच्छा दे रहा है टेट सीटेट सुपर टेट कोई भी उनकी कलास रात आठ बज़े से होगी बैत की बिल्कुल सुनने से हाई लेवल तक तो आप सभी को एक बार फिर से दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद आप सभी अपने साथियों को सेर करिए ज्यादा